फ़ोन को फॉर्मेट करने से पहले आपको दो बातों का ध्यान देना है। पहला, आपके फ़ोन से सभी डेटा डिलीट हो जाएंगे और दूसरा, आपके फ़ोन में जो इस समय ईमेल आईडी और पासवर्ड है उसे आप कहीं लिख लीजिए या फिर उसे याद कर लीजिए, क्योंकि हो सकता है फ़ोन ऑन होने के बाद आपको जो उसमें पहले से ईमेल आईडी और पासवर्ड है उसे डालना पड़े, तभी आपका फ़ोन ओपन होगा। क्योंकि अब जो भी नए एंड्रॉयड फ़ोन आ रहे हैं उसमें हार्ड reset या फॉर्मेट करने के बाद फ़ोन में जो पहले से ईमेल आईडी और पासवर्ड है उसे आपको एंटर करना होगा, इसके बाद ही फ़ोन ओपन होगा। ऐसा सिक्योरिटी की वजह से किया गया है, क्योंकि पहले कोई किसी का भी फ़ोन लेकर के इस तरह से लॉक तोड़ सकता था या फिर फ़ोन चोरी होने पर या गुम होने पर जो इसे चोरी करता था वो इसका पासवर्ड आसानी से तोड़ लेता था। इसलिए सिक्योरिटी आया है। अब कोई भी फ़ोन फॉर्मेट या हार्ड reset करने के बाद उसमें पहले से जो ईमेल आईडी और पासवर्ड है उसे एंटर करने के बाद ही फ़ोन ओपन होता है। चलिए प्रोसेस शुरू करते हैं। सबसे पहले सेटिंग्स पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको जनरल मैनेजमेंट पर क्लिक करना है। यहाँ पर सबसे नीचे reset पर क्लिक करना है। यहाँ पर फैक्ट्री डेटा reset पर क्लिक करना है। यहाँ पर वापस reset पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको डिलीट ऑल पर क्लिक करना है। अब आप अपने फ़ोन को पूरी तरह से फॉर्मेट हो जाने दीजिए। फ़ोन को फॉर्मेट होने में थोड़ा समय लगता है, किसी किसी में पाँच मिनट, किसी में दस मिनट, किसी में पंद्रह मिनट। तो अब इसे पूरी तरह से फॉर्मेट हो जाने दीजिए। इसके बाद आपका फ़ोन अपने आप ऑन हो जाएगा। आपके फ़ोन से सभी लॉक हट जाएंगे। आपका फ़ोन जैसे आप न्यू लिए थे वैसा हो जाएगा।